नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। साथियों, आज के इस वीडियो में उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा 2023 में पूछे जाने वाली हिंदी के सैंतीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं। और ये प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट मैं आपको स्पीड में कराने वाला हूं, क्योंकि आपको कम समय में अगर आपको ज़्यादा कंटेंट मिलेगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने और भी आपका जो वीक सब्जेक्ट होगा उस पर आप फोकस कर पाते हैं। ये वो प्रश्न है जो आपका सिलेक्शन तय करेंगे। तो साथियों, आज के प्रैक्टिस सेट को पूरा करिएगा। प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको अपना स्कोर है जो कमेंट बॉक्स में शेयर करना है और बताना है कि आपने टॉप सैंतीस प्रश्नों के एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट में कितने प्रश्न सही किए और कितने प्रश्न आपने गलत किए। साथियों, अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक कर देना। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है और इस प्रैक्टिस सेट को आप अपने सभी दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर देना, जिससे वो भी लोग इस प्रैक्टिस सेट को लगाएं और उन लोगों को भी अपनी तैयारी का पता लग पाए कि उनकी तैयारी यूपी पुलिस परीक्षा 2023 के लिए कैसी चल रही है। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं आज का अपना हिंदी के टॉप सैंतीस प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट नंबर दो सौ पचासी। तो प्रश्न है आपके सामने की निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो इनमें से कौन सी वो भाषा है जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो इनमें से मराठी, और मराठी ये भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है आपके सामने कि छा ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो किसके अंतर्गत आती है ये आपको बताना है। तो छा ध्वनि आती है संयुक्त वर्ण के अंतर्गत। किसके? संयुक्त वर्ण के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तैतालीस आपके सामने कि अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? तो कौन से होते हैं ये आपको बताना है। तो अनुनासिक जो व्यंजन होते हैं ये होते हैं वर के पंचम अक्षर। कौन सा पंचमाक्षर? यानी हर वर का जो लास्ट अक्षर होता है पांचवा, वही अनुनासिक व्यंजन होता है। यानी आप देखते हैं का वर का लास्ट अक्षर होता है ये इंज्ञा, चा वर का लास्ट अक्षर होता है ये इंज्ञा, और टा टमाटर वर का लास्ट अक्षर होता है ये इड़ा, और ता तक ता वर का लास्ट अक्षर होता है ना। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि पा वर का लास्ट अक्षर कौन सा होता है। तो तैंतालीस का राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
चवालीसवां प्रश्न है आपके सामने कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सी वर्तनी है जो शुद्ध है। तो अपकीर्ति किस तरह से लिखा जाता है? तो जो अपकीर्ति ये लिखा जाता है ऑप्शन नंबर बी के अकॉर्डिंग। किसके? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निरोग में प्रयुक्त संधि का नाम है, तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 45 में कि निरोग में संधि, तो जो निरोग इसमें संधि होती है विसर्ग संधि, निही प्लस रोग, इसका ये संधि विच्छेद हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस से आपके सामने कि महेश का सही संधि विच्छेद है, तो कौन सा है महेश का संधि विच्छेद, ये आपको बताना है। तो महेश का सही संधि विच्छेद हो जाएगा महा प्लस ईस, क्या महा प्लस ईस बराबर महेश, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो कौन सा उपसर्ग है ये आपको बताना है। तो निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है निर, निर प्लस बहा, ये इसका विच्छेद हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अड़तालीस आपके सामने कि कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है, तो कौन सा प्रत्यय है कनिष्ठ शब्द में? तो कनिष्ठ शब्द इसमें प्रत्यय है आपका इष्ट प्रत्यय, कौन सा इष्ट प्रत्यय है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनचास है आपके सामने की बानर का तद्भव रूप है, तो कौन सा हो जाएगा बानर का तद्भव रूप? तो बानर का तद्भव रूप हो जाएगा बंदर, कौन सा बंदर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर पचास है आपके सामने कि जितेंद्रिय में कौन सा समास है, तो कौन सा समास है? तो जितेंद्रिय शब्द में समास है बहुव्रीहि समास, कौन सा बहुव्रीहि समास है जितेंद्रिय में? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने सार्थक शब्द को हम कहते हैं समास। क्या कहते हैं? समास कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द है, तो कौन कैसा है प्रेम शब्द, ये आपको बताना है। तो व्याकरण की दृष्टि से प्रेम को क्या करते हैं हम? अनुभव करते हैं, यानी भाव, तो भाववाचक संज्ञा हो जाएगा प्रेम शब्द। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द विशेषण है? तो इनमें से कौन सा शब्द है जो विशेषण है? तो जो सच्चा, कौन सच्चा, ये एक विशेषण शब्द है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्त्री तत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो कौन सी संज्ञा है ये आपको बताना है। तो स्त्री तत्व शब्द में संज्ञा है भाववाचक संज्ञा। कौन सी है? भाववाचक संज्ञा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न नंबर पचपन है आपके सामने कि गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक है। तो कौन सा कारक है ये आपको बताना है। तो गरीबों को वस्त्र दो इस वाक्य में कारक हो जाएगा, क्योंकि आपको को बताना है। को किसके आता है? कर्ता ने कर्म को, तो इसमें कौन है? कर्म कारक हो जाएगा। तो पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित शब्दों में सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द कौन सा है? तो इनमें से कौन सा वो शब्द है जो हमेशा स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? तो जो पक्षी, पक्षी जितने भी पक्षी होते हैं वो सदैव स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर संतावन है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो कौन से वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो गेहूँ पिस रहा है। क्या गेहूँ पिस रहा है? ये एक अकर्मक क्रिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या अंठावन उनसठ के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में रेखांकित वाक्य के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। तो आपको बताना है कि जो रेखांकित शब्द है इनके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा। वैभव को उस विद्यालय में इम्तिहान लेने वाला बनकर जाना है। तो आपको बताना है कि इम्तिहान लेने वाला के लिए एक शब्द कौन सा होता है। तो इम्तिहान लेने वाला के लिए एक शब्द होता है परीक्षक। क्या परीक्षक होता है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ममता कम बोलती है, तो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो कम बोलती के लिए आपको बताना है। तो कम बोलती के लिए एक शब्द होता है मितभाषी। कौन सा होता है? मितभाषी होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केतु का पर्यायवाची शब्द है, तो इनमें से कौन सा है केतु का पर्यायवाची शब्द? तो केतु का पर्यायवाची शब्द है झंडा। कौन सा? झंडा, ये केतु का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकसठ है आपके सामने कि ब्रह्मा का विपरीत अर्थक शब्द है, तो कौन सा है ये आपको बताना है। तो ब्रह्मा का विपरीत अर्थक शब्द हो जाएगा जीव। कौन सा हो जाएगा? जीव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सम्मुख का विलोम शब्द है, तो कौन सा हो जाएगा? सम्मुख शब्द का विलोम शब्द। तो सम्मुख का विलोम शब्द होता है विमुख। कौन सा? विमुख होता है सम्मुख का। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निर्देश दिया गया तिरसठ चौंसठ के निम्न निम्न वाक्यों में रिक्त स्थान की पूर्ति कर। तो आपको तिरसठ और चौंसठ नंबर प्रश्न में आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो राष्ट्र की डॉट डॉट के लिए शहीदों ने अपना बलिदान दिया, तो कौन सा आ जाएगा ये आपको बताना है। तो राष्ट्र की आन के लिए शहीदों ने अपना बलिदान दिया, तो कौन सा हो जाएगा? आन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे यहाँ पर शान, तो शान शब्द सही नहीं बैठेगा ये, ठीक है। यहाँ पर आन जो शब्द है ये बिल्कुल सही राइट आंसर हो जाए। गुरु गोविंद दो खड़े डॉट डॉट लागू पाए, तो कौन सा शब्द आएगा? तो आप बताना है कि ये दोहा है। को गुरु चौपाई है, सॉरी चौपाई है। गुरु गोविंद दो खड़े काके, किसके? काके। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि काके लागू पाए। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्नलिखित में वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वाक्य है जो शुद्ध है। तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैं गाने की कसरत करता हूँ, ये बिल्कुल गलत ही हो जाएगा। गाने की कसरत नहीं किया जाता है, गाने का अभ्यास किया जाता है। तो मैं गाने का अभ्यास करता हूँ, ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने छियासठ की चांदी का ऐनक लगाने का अर्थ है, तो क्या अर्थ हो जाएगा ये आपको बताना है। तो चांदी का ऐनक लगाना, इसका अर्थ हो जाएगा किसी न किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर सड़सठ है आपके सामने कि दाम लगाना का अर्थ है, तो कौन सा हो जाएगा दाम लगाना का अर्थ? तो दाम लगाना इसका अर्थ हो जाएगा मूल्य आंकना। क्या? मूल्य आंकना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शांत रस का स्थायी भाव क्या है? तो कौन सा है शांत रस का स्थायी भाव? तो शांत रस इसका स्थायी भाव हो जाएगा निर्वेद। कौन सा? निर्वेद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मूक होई बाचाल पंगु चढ़ाई गिरवर गहन जसु कृपा सो दयाल द्रभु सकल कमलाय दहन। प्रयुक्त पंक्ति में कौन सा छंद है? तो कौन सा छंद है ये आपको बताना है। तो ये प्रयुक्त जो पंक्ति है इनमें है सोरठा। कौन सा? सोरठा है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्तर है आपके सामने, कबरा सोई पीर है जे जाने पर पीर, जे पर पीर न जनाई सो काफिर बेपीर। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो कौन सा अलंकार है ये आपको बताना है। तो इन पंक्तियों में अलंकार है यमक अलंकार। कौन सा? यमक अलंकार है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
प्रश्न नंबर इकहत्तर है आपके सामने कि राम की गाय दूध देती है, तो ये कैसा वाक्य है? तो राम की गाय दूध देती है, ये एक सरल वाक्य है। ऐसा ये एक सरल वाक्य है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर बहत्तर है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सी भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? तो इनमें से कौन सी नहीं है भारोपीय परिवार की भाषा? तो इनमें से मलयालम, कौन? मलयालम ये भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये द्रविड़ परिवार की भाषा है। जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें डॉट डॉट कहते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें हम अव्यय कहते हैं। क्या अव्यय कहते हैं? तो तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बीसल देव रासो के रचयिता हैं, तो कौन है बीसल देव रासो के रचयिता, ये आपको बताना है। तो बीसल देव रासो के रचयिता नरपति नाला है। कौन? नरपति नाला है। तो तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न नंबर पचहत्तर और लास्ट प्रश्न है आज के इस वीडियो का कि निम्नलिखित पंक्तियों और कवियों को सुमेलित कीजिए। तो कीजिए आपको बात करना है, उसके बाद आपको राइट आंसर बताना है। तो ए से मिलान करते कि नैया बीच नदियाँ डूबती जाए, तो ये किन की रचना है ये आपको बताना है। तो ये रचना है कबीर की, नैया बीच नदियाँ डूबती जाए ये कबीर की रचना है। तो ए का मिलान किससे हो जाएगा? दूसरे से, ठीक है। अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, तो ये किसकी है? तो ये है मलूकदास की। किसकी? ये मलूकदास की है। तो यहाँ से देख सकते हैं कि किसमें है मलूकदास, पाँच में है, तो इसका हो जाएगा पाँच में से मिलान। गुरु सुइया जय पंत देखवा, तो ये किसकी है? तो ये है मलिक मोहम्मद जायसी की, तो इसका हो जाएगा चौथे से मिलान। तब लग ही जीवों भलों देवों होए न धीम, तो ये किसकी है? तो ये है रहीम की, तो इसका हो जाएगा एक से मिलान। तो दो पाँच चार एक जौन से विकल्प में होंगे वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दो पाँच चार ये, ये है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो साथियों आज की अगर आप वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने सभी दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, जिससे वो भी लोग इन प्रश्नों को देखें और उन्हें पता चल पाए कि वो कौन-कौन से प्रश्न हैं जो आने वाली परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो से नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।